दोस्तों, Bigg Boss OTT के घर में अरमान मलिक के हेड ऑफ the house बनते ही कहीं ना कहीं पूरे के पूरे घर का माहौल बिगड़ चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर घर के कई कंटेस्टेंट अरमान के हेड बनने के बाद बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। खासतौर पर लोकेश कटारिया, शिवानी कुमारी, विशाल पांडे, नेजी और जो Sana Makbul है वो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है। जहां एक और घर के बाकी कंटेस्टेंट ने तो कहीं ना कहीं Bigg Boss के साथ अपना फैसला सुना दिया था, जिसकी वजह से अरमान मलिक जो है वो घर के हेड ऑफ the house बने। लेकिन कहीं ना कहीं Sana Makbul इकलौती ऐसी कंटेस्टेंट है जो कि अपने फैसले पर डटी रही और अरमान को जो है वो घर का कैप्टन नहीं बनाना चाहती थी। उसका ये है कि वो किसी भी सूरत में अरमान के अंडर में, यानी कि उसकी कैप्टनसी में उसकी गुलामी नहीं करने वाली, घर का काम नहीं करने वाली, चाहे कुछ भी हो जाए। और इस समय जब अरमान घर का नया वो बन चुका है हेड ऑफ the house, जिसके हाथ में घर चलाने की पावर है और साथ ही साथ घर के महत्वपूर्ण फैसले लेने की पावर है, तो भी यहाँ पर Sana Makbul अपने फैसले से पलटी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, सना ने साफ तौर पर घर वालों के सामने चुनौती दी है कि वो किसी भी सूरत में Armaan Ki Captaincy में कोई भी काम नहीं करने वाली है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि Sana Makbul जब काम नहीं करेगी तो Bigg Boss यहाँ पर अरमान को कौन सी पावर देते हैं जिसके तहत अरमान मलिक जो है वो Sana Makbul को दंड दिया जाएगा, क्योंकि जेल वेल तो कहीं दिख नहीं रही है इस बार कि आरोपी को जेल में डाल देंगे। ऐसे में क्या घर के अंदर कोई जेल वेल भेजी जाएगी जिसमें कि Sana Makbul को बंद किया जाएगा, या फिर सना के लिए कुछ अलग सजा होगी? आपका क्या है कहना पूरे मुद्दे को लेकर? आप अपनी राय हमें कमेंट करके बताएं। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे साथ बन रही हैं।